नमस्ते दोस्तों, मैं हूं राजन और आज हम 11th class के Alternative English बुक का पोएट्री When Autumn Came का समरी देखेंगे, जिसके राइटर हैं Faiz Ahmed Faiz. तो लेखक के बारे में जो भी जानकारी है वो हम इस पोएट्री के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और सारे क्वेश्चंस के वीडियो में देखेंगे। तो उन दोनों वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और अभी हम इसको, इस पोएट्री को डिटेल में यहाँ पे समझेंगे। तो पोएट्री का नाम है when autumn came और ऑटम का मतलब है शरद ऋतु, यानी कि वो समय जब चारों ओर बिल्कुल ही सूखा पड़ जाता है और पेड़ों के पत्ते वगैरह बिल्कुल ही झड़ जाते हैं, सूख जाते हैं। तो इससे पहले कि हम मतलब समझना शुरू करें इस पोएट्री का, आपको ये पता होना ज़रूरी है कि इस पोएट्री पे मेटाफोर यूज़ हुआ है। तो जिन लोगों को पता नहीं होता मेटाफोर क्या है, जब किसी भी स्टोरी पे या फिर पोएम पोएट्री पे दो अलग-अलग चीज़ों को कंपेयर किया जाता है तो उसे कहते हैं मेटाफोर। तब कहते हैं कि मेटाफोर यूज़ हुआ है। अब दो अलग-अलग चीज़ों से मेरा क्या मतलब है, हम इस पोएट्री पे समझेंगे। तो आइए पहले स्टेंजा से यहाँ पे शुरू करते हैं और मैं आपको मतलब समझाऊंगा एक एक स्टेंजा का और फिर आपको बताऊंगा कि किस चीज़ के साथ पोएट ने यहाँ पे रिलेट किया है इस चीज़ को। This is the way that autumn came to the trees, it stripped them down to the skin, left their ebony bodies naked, it shook out their hearts, the yellow leaves scattered them over the ground. Anybody could trample them out of shape, undisturbed by a single moan of protest. तो इस स्टेंजा का मतलब ये है कि शरद ऋतु ने पेड़ों पर अपना प्रभाव इस तरीके से डाला कि पेड़ों का जो खाल है उसको छीन कर या फिर खींच कर ज़मीन पर गिरा डाला और पेड़ का जो बॉडी है वो ऐसे ही खुला का खुला रह गया। और इस शरद ऋतु ने पेड़ों के दिलों को एकदम हिला करके रख दिया। इसके जो पीले पीले पत्ते हैं उसको ज़मीन पर गिरा डाला छीन कर, और उन पीले पत्तों को अगर कोई पैरों से कुचल कर पीस कर भी रख देता है फिर भी उस पर चिल्लाकर आवाज़ उठाने वाला कोई दूसरा नहीं है। तो यहाँ पर प्रोटेस्ट का मतलब है विरोध करना और ट्रैम्पल का मतलब है कुचल देना, बेसिकली पैरों से कुचल देना। यहाँ पर स्ट्रिप्ड का मतलब है छिन जाना, शूक का मतलब है हिला कर रख देना और स्कैटर्ड का मतलब है बिखरा हुआ। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग्स। अभी देखते हैं इस स्टेंजा से क्या रिलेट किया है पोएट ने। तो आप लोगों में से बहुत से लोगों को तो पता ही होगा कि एक टाइम था जब वाइट स्किन्ड पीपल यानी कि श्वेतांग लोग ब्लैक स्किन्ड पीपल यानी कि कृष्णांग लोगों पर अत्याचार करते थे, शासन करते थे और बहुत ज़्यादा जुल्म करते थे उनके ऊपर। तो यहाँ पर लेखक ने ऑटम को श्वेतांग लोगों से समझाया है और ट्रीज को कृष्णांग लोगों से समझाया है।
जिस तरीके से शरद ऋतु के आने से ही पेड़ों पर बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, पेड़ बहुत ज़्यादा दुख का सामना करते हैं, उसी तरीके से जो वाइट स्किन पीपल हैं उनकी वजह से, उनके अत्याचार की वजह से बहुत दुख सहते हैं ये ब्लैक स्किन पीपल। और पोएट यहाँ पर ये रिलेट करते हैं कि जिस तरीके से शरद ऋतु के आने से पेड़ के खाल ज़मीन पर गिर जाते हैं और पेड़ के पीले पत्ते भी ज़मीन पर बिखर जाते हैं और फिर कोई उन पत्तों को कुचल देता है ज़मीन पर और उसको रोकने वाला भी कोई नहीं रहता, उसी तरीके से जो वाइट स्किन्ड पीपल हैं यानी कि जो श्वेतांग लोग हैं वो ब्लैक स्किन्ड पीपल यानी कि कृष्णांग लोगों पर बहुत ज़्यादा अत्याचार करते हैं, बहुत ज़्यादा जुल्म उठाते हैं और बिल्कुल ही उन्हें तोड़ देते हैं फिजिकली, मेंटली। और ये जो अत्याचार, ये जो जुल्म उठाया जाता है ब्लैक स्किन्ड पीपल पर, उसके बाद भी जो ब्लैक स्किन्ड पीपल हैं वो कोई भी आवाज़ नहीं उठा सकते वाइट स्किन्ड पीपल पर, या फिर वो नहीं उठा रहे। तो इसी चीज़ का कंपेयर यहाँ पर किया है पोएट ने। अब अगला पैराग्राफ देखते हैं। The birds that herald dreams were exiled from their song, each voice torn out of its throat, they dropped into the dust even before the hunter strung his bow. तो जो पंछियां साथ में सपने देखती थीं उनका गाना भी छीन लिया गया है, उनके गले का हर आवाज़ निकाल लिया गया है और शिकारी के तीर मारने से पहले ही वो मिट्टी में मिल गए हैं। यहाँ पर हेरल्ड वर्ड का मतलब है सूचना देना, एग्जाइल्ड वर्ड का मतलब है निर्वासित, उसके बाद थ्रोट का मतलब है गला और डस्ट का मतलब है धूल। उसके बाद हंटर तो आपको पता ही है, हंटर का मतलब है शिकारी। स्ट्रंग यानी कि खींचना, जो तीर खींचते हैं ना, सॉरी धनुष जो खींचते हैं तीर के साथ उसको कहते हैं स्ट्रंग, और बो मतलब धनुष। तो अब देखते हैं कि इसका मेटाफोर क्या है। तो जिस तरीके से यहाँ पर बताया गया है कि जैसे पंछियों का सपना यहाँ पर छीन लिया जाता है, उनके गले से एक एक वर्ड छीन लिया जाता है, उस तरीके से जो ब्लैक स्किन यानी कि कृष्णांग लोग थे, जो ये सपने देखते थे कि एक दिन इस अत्याचार से, इस जुल्म से उन्हें आज़ादी मिलेगी, ये जो उनका सपना था वो भी उनसे छीन लिया जाता है, उन्हें और भी बुरी तरीके से ट्रीट किया जाता है या फिर मार दिया जाता है। और जब इतना नेगेटिव चीज़ उनके दिमाग में घुस जाता है, इतना जब उनको डिसरिस्पेक्ट मिलता है, तो जान से मारने से पहले ही वो मर जाते हैं, काइंड ऑफ दिल से मर जाते हैं। और इसी वजह से यहाँ पर कहा है कि शिकारी के मारने से पहले ही जो है पंछियाँ मिट्टी में मिल जाती हैं। तो ये एक डीप मीनिंग है, ये बेसिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हम जब क्वेश्चन आंसर देखेंगे तो ज़रूर देखेंगे, आप बस वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। Oh God of May have mercy, Bless these withered bodies with the passion of your resurrection, make their dead vines flow with blood again, give some tree the gift of green again, let one bird sing. Greek में मेया नाम से एक भगवान है और उसी वर्ड से यहाँ पर मे आया है। तो यहाँ पर पोएट जो हैं वो प्रार्थना कर रहे हैं कि हे भगवान, इन मुरझाए हुए पेड़ों पर थोड़ी सी दया करो और इन्हें दोबारा से जान दो और वो जोश दो और इनके मुरझाए हुए लताओं पर थोड़ा सा खून बहा दो, ब्लड अगेन। ऑब्वियसली हमें पता है कि पेड़ों पर तो खून नहीं बहता, पर यहाँ पर यही समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि उन्हें जान दे दो। Give some tree the gift of green again, और इनको थोड़ी सी हरियाली दे दो, कम से कम एक पंछी तो यहाँ पर गाना गाए, यानी कि थोड़ी सी तो हरियाली आए यहाँ पर, कृपा करो प्रभु। तो यही प्रे कर रहे हैं पोएट यहाँ पर। तो इस स्टेंजा पे अगर हम वर्ड मीनिंग देखें तो मैं तो मैंने आपको बताया है कि जो ग्रीक गॉडेस हैं एक्चुअली देवी हैं, देवता नहीं, तो उन्हीं के नाम से ये मे आया है। उसके बाद मेर्सी यानी कि दया, ये तो आप लोगों में से बहुत से लोगों को पता ही होगा। उसके बाद विटर्ड यानी कि मुरझाए हुए, पैशन यानी कि जुनून, रिजरेक्शन यानी कि जी उठाना या फिर जान दे देना, उसके बाद वाइन्स यानी कि लताएं। तो इसका अगर हम मेटाफोर देखें तो यहाँ पर तो पोएट ने बताया है कि प्रभु इन पेड़ों पर कृपा करो, इन पर जान दे दो। तो असल में पोएट यही प्रार्थना कर रहे हैं कि ये जो ब्लैक स्किन पीपल हैं इन पर दया करो, इन पर से अत्याचार थोड़ा सा हटाओ, कोई एक इंसान तो हंसे, कोई एक इंसान तो गाना गाए, एक पर तो दया करो। तो इसी चीज़ के बारे में पोएट यहाँ पर प्रार्थना कर रहे हैं। तो यही तक था हमारा पोएट्री और आई होप मैंने आपको डिटेल में समझाया, हर एक का मेटाफोर आपको अच्छे से समझ आया। देखिए मेटाफोर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको थीम लिखने के लिए आ सकता है, तो आपको अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है। कोई भी डाउट हो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए। और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि इस पोएट्री पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और सारे क्वेश्चन का वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मैं यहाँ पर सभी को समझाया हूँ, आप देखिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।